हे व्हाट्सअप, नमस्कार मेरे प्यारे प्यारे दोस्तों को मेरा नमस्कार। आप सब कैसे हैं? तो अपनी आज की क्लास को स्टार्ट करते हैं, that is TGT Panacea class number 87, ठीक है, फ्रॉम 614 614 से। लिटमस का सोर्स क्या होता है बेटा? लिटमस का सोर्स होता है रोसेला। लिटमस का क्या सोर्स होता है? रोसेला। ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा पूछा जाने वाला प्रश्न है बेटा। लिटमस का सोर्स क्या है? रोसेला। लाइकिन किसके द्वारा रिप्रोड्यूस करते हैं? सोरिडिया। इससे पहले भी अगर आपको याद हो, जो पुरानी वाली वीडियो थी इससे पहले वाली, तो उसमें हमने आपको सोरिडिया, इसेडिया, सिफेला, सिफेलोपोडिया इससे रिलेशन, इससे रिलेटेड क्वेश्चन बताए थे। ये क्वेश्चन बहुत पूछे जाते हैं बेटा, लाइकेन से जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं तो ये टॉपिक उनका फेवरेट होता है। अब आ जाओ बेटा कि रेंडियर मॉस क्या है। तो रेंडियर मॉस कहा जाता है क्लेडोनिया रेंगीफेरा को, या रेंजीफेरा फेराइना बोल लो या रेंगीफेराइना बोल लो, जो भी बोलना चाहो। क्लेडोनिया रेंजीफेराइना रेंडियर मॉस को कहा जाता है। लाइकेन क्या होता है बेटा? एक सिम्बायोटिक रिलेशनशिप है बिटवीन एल्गी एंड फंजाई, जिसमें एल्गी का काम हो जाता है फोटोसिंथेसिस करना और फंजाई प्रोवाइड करा देता है हैबिटाट और प्रोवाइड कराता है वाटर। आई बात समझ में? और आपको पता है वाटर किसके लिए चाहिए? फोटोसिंथेसिस के लिए। देखो सारी बातें एक दूसरे से रिलेटेड हैं, फिर से सुनना, थोड़ा सा क्लीन कर दें फिर आपको समझाते हैं। हम कह रहे हैं कि लाइकेन में सिम्बायोसिज्म पाई जाती है क्योंकि एल्गी और फंजाई का सम्मिश्रण होता है, सहजीविता होती है। ऊपर की तरफ जो होता है वो होता है एल्गी और नीचे की तरफ जो होता है वो फंजाई। तो एक तरह से देखा जाए हैबिटाट कौन प्रोवाइड कराता है? फंजाई। वाटर कौन नीचे से लेके आता है? फंजाई। और फोटोसिंथेसिस कौन करता है? एल्गी, क्योंकि एल्गी में पाया जाता है क्लोरोफिल और फंजाई में क्लोरोफिल नहीं पाया जाता। ठीक, पूरी बात खत्म, सुनते चलना बस। एगेरिकस के विषय में कुछ, हाँ पहले तो एक ये चीज़ समझ लो कि लाइकेन को पॉल्यूशन इंडिकेटर में इंक्लूड किया जाता है, वो भी सबसे जल्दी ये बताता है सल्फर का, सल्फर डाइऑक्साइड के इंडिकेशन को बहुत जल्दी मतलब बताता है ये। तो एयर पॉल्यूशन इंडिकेटर में लाइकेन काम करते हैं, ठीक है, याद रखना, भूलना नहीं। Lichens are air pollution indicator, basically ये किसके पॉल्यूशन को बताते हैं? सल्फर डाइऑक्साइड के पॉल्यूशन को। एगेरिकस जिसको हम हिंदी भाषा में मशरूम कहते हैं, इसकी सब्जी भी बनती है, बहुत पौष्टिक होती है, लेकिन ज़्यादा टेस्टी नहीं लगती, इसलिए लोग कम खाते बनाते हैं, ठीक है। लेकिन आपको बता दें जो मशरूम होता है वो एंटी कैंसर होता है, शायद ही किसी को पता हो, एंटी कैंसर होता है मशरूम, ठीक है। चलो खैर, तो मशरूम की जो फ्रूटनिंग बॉडी होती है that is called as basidiocarp. क्या कहलाती है? बेसिडियोकार्प। भूलना नहीं, क्या कहलाती है बेटा? बेसिडियोकार्प। और अगर आपसे पूछा जाता है कि इसकी क्लास बताओ तो आप कहोगे इसकी क्लास होती है बेसिडियोमाइसीट्स। क्या क्लास होती है राजा बेटा? बेसिडियोमाइसीट्स। तो एक जनरल मशरूम जिसको आप कहते हो उसको बायोलॉजी में कहा जाता है क्या? एगेरिकस। इसकी फ्रूटनिंग बॉडी होती है बेसिडियोकार्प और इसकी क्लास होती है बेसिडियोमाइसीट्स। ठीक है, अब अगर हम फंजाई से रिलेटेड कुछ क्वेश्चन पूछें आपसे कि कुछ ऐसे फंजाई भी हैं जो बायोलॉजिकल रिसर्च में यूज़ किए जाते हैं, आप नाम बता सकते हो? आप कहोगे हाँ, न्यूरोस्पोरा और ईस्ट, इन दोनों पे बड़े एक्सपेरिमेंट किए जाते हैं। आई बात समझ में? क्या क्या राजा बेटा? न्यूरोस्पोरा और ईस्ट। अच्छा, ईस्ट और राइजोपस से बड़े क्वेश्चन पूछे जाते हैं फंजाई वाले चैप्टर से, इसलिए हमने इसको यहाँ कवर करने की कोशिश की थोड़ा सा। देखो, ईस्ट की क्लास हो गई एस्कोमाइसीट्स और राइजोपस की क्लास हो गई जाइगोमाइसीट्स। पहली बात ध्यान देना, ध्यान से बहुत। ईस्ट की क्लास हो गई एस्कोमाइसीट्स और राइजोप्लस की, राइजोपस की क्लास हो गई जाइगोमाइसीट्स। ईस्ट में पाया जाता है स्यूडोमाइसीलियम, ईस्ट को शुगर फंजाई भी कहते हैं। Bread mould, black mould, pin mould, ये सारे नाम राइजोपस के हैं और राइजोपस की कक्षा क्लास है zygomycetes. Slide number next from 624, 624, सुनते चलना बस। जो हम लोगों में जेनाइटल्स के पास, अंडर आर्म्स में, गर्दन के आसपास आपने देखा रिंग वॉर्म लग जाता है, जल्दी ख़त्म नहीं होता, तो ट्राइकोफाइटॉन और माइक्रोस्पर्मम होता है। ये क्या होता है राजा बेटा? ट्राइकोफाइटॉन और माइक्रोस्पर्मम। ठीक है, फंजाई एक पॉइजन रिलीज करता है, इसको एमाटॉक्सिन या फेलोटॉक्सिन कहते हैं। ये इससे पहले भी हम किसी एक लेक्चर में बहुत अच्छे से पढ़ा चुके हैं कि फंजाई जो पॉइजन रिलीज करता है उसको फेलोटॉक्सिन या एमाटॉक्सिन कहा जाता है। ठीक है, अच्छा लूज, बहुत ध्यान सुनना बेटा, loose smut of barley Ustilago nuda, covered smut of barley Ustilago hordei, loose smut of wheat Ustilago tritici. ये तीनों प्रश्न कई बार पूछे हैं, इनको एक साथ याद कर लेना। Loose smut of barley Ustilago nuda, covered smut of barley Ustilago hordei और loose smut of wheat Ustilago tritici. ये तीनों बहुत पूछे गए तो हमने एक साथ ही तीनों को कवर कर दिया। अच्छा, पॉन्ड सिल्क और वाटर सिल्क किसको कहा जाता है? स्पाइरोगाइरा को। पॉन्ड सिल्क और वाटर सिल्क किसको कहा जाता है? स्पाइरोगाइरा को। Most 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 important question, endozoic algae कौन सी है? जूक्लोरेला। एंडोजोइक एल्गा कौन सा है? जूक्लोरेला। एंडोजोइक एल्गा कौन सा है? जूक्लोरेला। सबसे बड़े जो शैवाल हैं वो कौन से हैं? कैल्प हैं बेटा, जैसे आपका मैक्रोसिस्टिस, जैसे लेमिनेरिया वगैरह होता है, जिससे आयोडीन निकालते हैं। ये भी सारे के सारे कैल्प हैं। कैल्प सबसे बड़े होते हैं, समुद्र में बड़े, इतने बड़े होते हैं बेटा कि मछली यहाँ तक कि गोताखोरों को फंसा लेते हैं। अब आप समझ लीजिए कितने बड़े बड़े जालक होते हैं इनके, ठीक है। तो लार्जेस्ट एल्गी अगर आपसे पूछी जाती है और ऑप्शन में अगर मैक्रोसिस्टिस आपको नहीं दिखता तो आप कैल्प लगा देना, ठीक है। चलो, क्लोरोप्लास्ट यूलोथ्रिक्स का कैसा होता है? गर्डल शेप्ड, हम पढ़ चुके हैं कई बार, लेकिन फिर भी याद करा रहे हैं, रिमाइंड करा रहे हैं। The chloroplast in Ulothrix is girdle shaped, ठीक है। अच्छा, जू स्पोर, हाँ मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आया। जू स्पोर्स ऑफ यूलोथ्रिक्स कैसे होते हैं? या तो बाइसिलिएट होंगे या क्वाड्रीसिलिएट होंगे। Most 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 important question है, ध्यान देते चलिएगा, सुनते चलिएगा। अगर जू स्पोर की बात की जाए यूलोथ्रिक्स के, तो या तो बाइसिलिएट होंगे या क्वाड्रीसिलिएट होंगे, दोनों उत्तर सही हैं। अब कैसे लिखा होगा? पहले में लिखा होगा बाइसिलिएट, दूसरे में लिखा होगा क्वाड्रीसिलिएट, तीसरा होगा बोथ। बस ये दिमाग लगाना है थोड़ा सा आपको, ठीक है राजा बेटा। आगे बढ़ो। स्पाइरल क्लोरोप्लास्ट, भैया नाम से पता चल रहा, स्पाइरोगाइरा नाम ही इसीलिए रखा गया था। ये फ्रेश वाटर एल्गी है, याद रखना। Spiral chloroplast Spirogyra, girdle chloroplast Ulothrix, ठीक है। Girdle chloroplast Ulothrix, spiral chloroplast Spirogyra. Spirogyra is the fresh water alga, ठीक। बस, और आज की कक्षा का सिंपल और सबसे अंतिम प्रश्न, ध्यान देना बेटा। कह रहे हैं कि most common type of conjugation in Spirogyra that is scalariform conjugation. सबसे कॉमन, सबसे ज़्यादा होने वाला, जब अनुकूल दशाएं होती हैं तब वो कौन सा कॉन्जुगेशन शो करता है? आप बोलोगे scalariform conjugation is found in Spirogyra in favourable condition. आई बात समझ में? तो हम लोगों ने दोनों स्लाइड अच्छे से कंप्लीट की। आज के स्लाइड में एक भी क्वेश्चन समझने वाला नहीं था, सारे क्वेश्चन एज इट इज़ रटने वाले थे। और ये मान के चलो बेटा कि इससे एक क्वेश्चन आपको ज़रूर मिल जाएगा, इस स्लाइड से डायरेक्ट इनडायरेक्ट एक क्वेश्चन ज़रूर मिलेगा। सब रटने वाले प्रश्न थे, सिंपल थे, कठिन नहीं थे बिल्कुल, बहुत ज़्यादा पूछे जाने वाले प्रश्न थे। बस नोट करते चलना बेटा, नोट्स अच्छे से रिवाइज करते चलना। अब बहुत मटेरियल हो चुका है आपके पास, अब आप ये समझ लीजिए आपकी सतासी क्लासेस हो चुकी हैं और ये सतासी क्लासेस में आ, मेरे अंदाजे से दो सौ तीन, दो सौ पेज तो हो ही चुका है, दो सौ से ज़्यादा हो गया है शायद। इसलिए बहुत अच्छे से तैयार करके अब चलिए आप इसको, ठीक है ना। तो बस thank you so much, bye bye, good night.